हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और तैयारी आपकी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। जैसे कि साथियों, हमने सुबह में भी आपको रिजल्ट को लेकर के अपडेट दिया था और उसके बाद अभी जस्ट जो चेयरमैन सर हैं, अतुल प्रसाद जी हैं, bpsc के चेयरमैन, उन्होंने अभी अभी अड़सठवीं रिजल्ट और उनहत्तरवीं bpsc को लेकर के एक बहुत बड़ी जो है अपडेट दी है। तो वो क्या अपडेट है हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, तो चलिए उस अपडेट को हम लोग देख लेते हैं कि क्या अपडेट उन्होंने दिया है। तो यहाँ पे देखेंगे साथियों, ये चेयरमैन सर हैं अतुल प्रसाद जी, और ये अभी अभी मात्र 37 सेकंड पहले ही इन्होंने ट्वीट किया है, मात्र सैंतीस सेकंड पहले। और यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने क्या बताने की कोशिश किया है, frivolous objections totally disregarding explanatory notes given along with answer key of 68 PT cause considerable delay in declaring result. Such elements have no regard to loss of precious time of serious students. From next time it will be come at cost, no free ride anymore. मतलब यहाँ पे चेयरमैन सर ने ये अपडेट दिया है कि जो यहाँ पे अभी ऑब्जेक्शन का डिमांड किया गया है, जो छात्र अलग अलग क्वेश्चंस पे अपना ऑब्जेक्शन डाल रहे हैं, तो एक बार ऑलरेडी जो प्रोविजनल आंसर किया आया था तो उस पर उनसे मांगा गया था ऑब्जेक्शन, तो ऑब्जेक्शन उन्होंने दिया। उसके बाद चेयरमैन सर यहाँ पे बता रहे हैं कि उसके बाद जो ऑब्जेक्शन था तो प्रॉपर अगर क्वेश्चन वो मिस्टेक था तो सुधार करके आंसर उनका एक्सेप्ट किया गया, और नहीं गलत था तो bpsc की तरफ से उसका व्याख्या किया गया, यानी कि वहाँ पे बताया गया, एक्सप्लेन किया गया क्वेश्चन को कि आप गलत ऑब्जेक्शन किए हैं, इसका आंसर यही होगा, इसका कारण ये है, इसका एक्सप्लेनेशन ये है। तो यहाँ पे चेयरमैन सर का कहना है कि जब फाइनल आंसर की जारी किया गया तो उसमें एक्सप्लेन भी किया गया आपके ऑब्जेक्शंस को कि आपका क्वेश्चन क्यों गलत है। बावजूद उसके कुछ जो छात्र होते हैं, क्योंकि ये आंसर की जो ऑब्जेक्शन है इसमें कोई फ़ी नहीं लग रहा है, तो छात्र सोचते क्या है कि कोई फ़ी तो देना नहीं है, तो रीजनेबल आंसर होने के बावजूद भी वो लोग बार बार ऑब्जेक्शन कर देते हैं, क्योंकि अभी दोबारा ऑब्जेक्शन भी मांगा गया था। तो चेयरमैन सर का वही कहना है यहाँ पे कि जब ये फ्री है तो लोग इसका दुरुपयोग करते हैं, और दुरुपयोग करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो सीरियस स्टूडेंट है उनका जो कीमती समय है, प्रेशियस टाइम है, अब वो काफ़ी बर्बाद होता है, लॉस होता है, क्योंकि डिले होता है रिजल्ट जारी करने में। मतलब एक ही कारण है यहाँ पे कि आपका रिजल्ट डिले हो रहा है ऑब्जेक्शन के कारण, नहीं तो अब तक बारह हो गया तो दो तीन दिन में रिजल्ट आ जाता। तो यहाँ पे अब सर का ये बोलना है जो उनहत्तरवीं है यहाँ पे आपका चेंज होने वाला है। अब उनहत्तरवीं से जो ऑब्जेक्शन होगा वो फ्री नहीं होगा, मतलब कि अब यात्रा आपकी समाप्त हो गई फ्री सेवा, अब यहाँ से आपको पेड करना होगा। जैसे कि आप एसएससी के किसी भी एग्जाम में देखते होंगे, वहाँ पे अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन करना है तो प्रॉपर उसके लिए पर क्वेश्चन फिफ्टी रुपीज़ पे करने होते हैं। यहाँ भी कुछ फी रखेंगे जाएंगे, अब कितने फी होंगे वो बाद की अपडेट है, लेकिन ये तय है कि उनहत्तरवीं से आपका अब फी लगने वाला है, फ्री में आप ऑब्जेक्शन नहीं कर पाएंगे। इससे क्या होगा कि जो सीरियस कैंडिडेट होंगे वही ऑब्जेक्शन करेंगे, फालतू के जो डिले करना चाहते हैं एग्जाम को वो नहीं कर पाएंगे। तो ये अतुल प्रसाद सर ने अपडेट दिया है अड़सठवीं के रिजल्ट के लेकर के। बीस के पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा। अगर ये ऑब्जेक्शन दोबारा नहीं होता तो ये पंद्रह के अंदर में ही आ जाता। और बाकी उनहत्तरवीं के अपडेट ये है कि ऑब्जेक्शन के लिए अब आगे से आपको फ़ी पेड करने होंगे, फ्री यात्रा यहाँ से समाप्त हो गई है। और उनहत्तरवीं का एग्जाम जैसे कि तीस सितंबर को है, तो आप लोग तैयारी जोरों शोर से करते रहें। और बाकी अपडेट के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं। bpsc का नए अपडेट के साथ में जल्द ही मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।